Hey guys, welcome to the channel, this is Manish Harit. आज हम देखने वाले हैं लॉन्गेस्ट पैलिंड्रोमिक सबस्ट्रिंग का Question, LeetCode का Question है ये, हम वो देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पैलिंड्रोमिक सबस्ट्रिंग होती क्या है। देखो, पैलिंड्रोमिक का मतलब होता है अगर हम एक पर्टिकुलर स्ट्रिंग को लेफ्ट से रीड करें या फिर राइट से रीड करें, दोनों तरफ से वो हमें सेम साउंड करना चाहिए, ठीक है, उसे हम पैलिंड्रोमिक सबस्ट्रिंग बोलते हैं। अब एग्जाम्पल के लिए मेरे पास एक स्ट्रिंग है, तो इससे हम समझने की कोशिश करते हैं और उसके बाद जो है हम अपने कोड के ऊपर मूव करेंगे। तो इस स्ट्रिंग का एक पहला पोर्शन देख लेते हैं एक बार, जो फर्स्ट वाला सेक्शन देखो जरा, ए बी ए, इसको लेफ्ट से रीड करो और राइट से रीड करो, दोनों तरफ से सेम साउंड करेगा। तो ये वाला पोर्शन इस स्ट्रिंग में जो है पैलिंड्रोमिक सबस्ट्रिंग है। Question में हमें क्या करना है, हमें जो सबसे लेंथिएस्ट सबस्ट्रिंग होगी जो अपनी पैलिंड्रोमिक है, हमें उसको रिटर्न करना है। एक बार अगला पोर्शन देखते हैं इसका, बी ए बी, ये वाला भी पैलिंड्रोमिक है, बी ए बी, इसको लेफ्ट से रीड करो राइट से, दोनों तरफ से सेम मिलने वाला है। अब आगे देख लेते हैं, जो थर्ड पोर्शन है अपना स्ट्रिंग का ए बी ए, वो भी सेम है, इसको हम बोल लेंगे वो भी एक पैलिंड्रोमिक सबस्ट्रिंग है। तो हमने देखा कि एक एग्जाम्पल के अंदर मल्टीपल पैलिंड्रोमिक सबस्ट्रिंग्स हो सकते हैं, लेकिन हमें क्या करना है, जो हमारे पास पूरी स्ट्रिंग है एक, हमें उसके अंदर जो भी सबसे लेंथिएस्ट अपनी पैलिंड्रोमिक है हमें उसको रिटर्न करना है, ठीक है। तो ये हमारा एक टास्क है इस Question में। तो देखो, वो चीज़ निकालने के लिए हमें कुछ वेरिएबल्स चाहिए होंगे। सबसे पहला अपना वेरिएबल है लॉन्गेस्ट पैलिंड्रोम। हमारे पास बहुत सारे पैलिंड्रोमिक होंगे ना, पर हमें क्या करना है, सबसे लेंथिएस्ट रिटर्न करना है। तो अपने पास एक वेरिएबल होना चाहिए जिसके अंदर हम सबसे जो लेंथिएस्ट वेरिएबल अपना पैलिंड्रोमिक सबस्ट्रिंग है उसको हम स्टोर करा सकें और बाद में रिटर्न करा सकें। तो एक ये वेरिएबल है, इसको याद रखना, कोड में काम आएगा। ये पहला वेरिएबल है। इसके साथ में हमें क्या चाहिए, हमारे पास मल्टीपल पैलिंड्रोमिक सबस्ट्रिंग्स हो सकते हैं, तो हमें एक लेंथ चाहिए इंडेक्स के लाइक, जो कि हमें बताएगा कि जो पहले वाला स्ट्रिंग है उसकी लेंथ थ्री है, इसकी फोर है, इसकी टू है। तो जो सबसे लेंथी होगी उसके बेस पे हमने देख सकते हैं कि लाइक अपना लॉन्गेस्ट पैलिंड्रोम कौन सा है और उसको हम रिटर्न कर सकते हैं, जो कि अपने Question की नीड है, ठीक है। अब जरा सोचने दो, इस Question में एक चीज़ और हो सकती है, क्या हो अगर अगर ऐसा कुछ एग्जाम्पल हो, जैसे कि अगर इसे देखें तो क्या ये पैलिंड्रोमिक है? ओके, हाँ ये पैलिंड्रोमिक है। हम इसको यहाँ से बी से स्टार्ट कर सकते हैं। देखो यहाँ पे टू ए है, उसके बाद हम मूव ऑन स्टार्ट करते हैं, बी दोनों तरफ लेफ्ट राइट बी है और फिर ए है, तो ये पैलिंड्रोमिक तो है। लेकिन इसके अंदर क्या है, हम ये नहीं बोल सकते कोई एक सेंटर है, इसके अंदर दो सेंटर्स हैं, तो ये एक स्पेशल केस है, कॉर्नर केस नहीं, कॉर्नर केस बोल सकते हैं इसको। तो एक ये वाला सिनेरियो भी है जो कि हमें कोड के अंदर कवर करना पड़ेगा। हम क्या कर सकते हैं, हम एक मेथड बना सकते हैं जो कि एक्सपेंड करेगा राइट और लेफ्ट की तरफ में अपने लॉजिक के बेस पे, और फिर हम चेक करा सकते हैं कि लाइक उसकी लेंथ कितनी है पर्टिकुलर स्ट्रिंग की। ये वाला लॉजिक हम पहले वाले के लिए लगाएंगे, दूसरे वाले के लिए हम क्या करेंगे, हम दो वैल्यूज़ को सेंटर मानेंगे, चेक करेंगे क्या वो इक्वल हैं।
अगर इक्वल है तो हम मान के चलेंगे दोनों सेंटर हैं और उसके बाद अपने लॉजिक को इम्प्लीमेंट करना शुरू करेंगे और उसके लिए जो है हम कोड लिखेंगे। तो चलिए जल्दी से इंटेलिजे पे चलते हैं और देखते हैं कि इसका कोड कैसे काम करता है। तो जैसा कि मैंने बताया था हमें दो वेरिएबल्स की नीड होगी, ठीक है। तो सबसे पहला वेरिएबल अपना है यहाँ पे मैक्स लेंथ, जो कि हमारी लेंथ को स्टोर करेगा, और दूसरा वेरिएबल है लॉन्गेस्ट पैलिंड्रोमिक सब स्ट्रिंग। ये क्या करेगा, ये अपने लिए जो भी अपनी सबसे लेंथिएस्ट स्ट्रिंग होगी ये उसको स्टोर करेगा, ठीक है। अब इसके बाद हम अपना फॉर लूप लिखना स्टार्ट करते हैं और अपना लॉजिक स्टार्ट करते हैं। तो चलिए जल्दी से मैं फॉर लूप एक क्रिएट कर लेता हूँ, int i is equals to zero, और आई अपना कहाँ तक जाएगा, ये अपना जाएगा एस डॉट लेंथ तक अपना जाएगा, और इसके बाद में i plus plus. Okay, very simple, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये अपना फॉर लूप है। अब हमें इस फॉर लूप के अंदर क्या ऑपरेशन लिखना है, देखो सबसे पहले मुझे क्या चाहिए, मेरे को एक टेम्परेरी वेरिएबल चाहिए जहाँ पे जो भी अपना पैलिंड्रोमिक आ रहा है सबसे पहले मैं उसे स्टोर कराऊँ, फिर ऑपरेशन लगाएंगे, ठीक है। तो मैं एक जल्दी से बना लेता हूँ स्ट्रिंग, इसको हम नाम देते हैं palindrome, okay, D R O M E, palindrome इसको हमने नाम दिया। और इसके अंदर आप क्या करते हैं, हम एक मेथड क्रिएट कर लेते हैं जो कि मेथड अपना क्या करेगा, वो राइट और लेफ्ट की ओर एक्सपेंड करेगा और अपने को एक्चुअल जो स्ट्रिंग है वो रिटर्न करके देगा, ठीक है। मैं एक मेथड बना लेता हूँ। अब ये मेथड इनपुट क्या लेगा, देखो सबसे पहले हम इसको स्ट्रिंग पास करेंगे जो भी एक्चुअल है, और साथ में हम इसका इंडेक्स पास करेंगे और हम एक और इंडेक्स पास करेंगे। हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमने केस देखा था जहाँ पे जो बेस है अपना वो वहाँ पे दो इंडेक्स थे, यानी कि same value A A, for example यहाँ पे बी है, यहाँ पे बी बी सिमिलर, यानी उनका सेंटर सेम है, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं। एक मेथड से हमें दोनों केसेस को कवर करना है, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। अब जल्दी से मैं कंडीशन लिख लेता हूँ, ये मेथड हम बनाएंगे अभी कुछ टाइम में, नीचे मेथड बनाएंगे ये वाला। तो मैं कंडीशन लिख लेता हूँ, अगर जो मेरा ये पैलिंड्रोम है करंट, मैं इसकी लेंथ को चेक करता हूँ सबसे पहले लेंथ क्या है। अगर इसकी लेंथ मैक्स लेंथ से ज़्यादा है तो मैं क्या करूँगा, मैं जो मैक्स लेंथ है उसको अपडेट करूँगा सबसे पहले, ठीक है। मैक्स लेंथ को अपडेट कर देते हैं और साथ में जो अपनी लॉन्गेस्ट सब स्ट्रिंग वाली जो वो है जहाँ पे हम स्टोर करा रहे हैं, हम उसको भी अपडेट कर देंगे और साथ में पैलिंड्रोम इससे हम इसकी वैल्यू चिपका देते हैं, palindrome. Okay, I think spellings का कुछ एरर यहाँ पे ना आए तो ठीक है। तो ये अपना पहला केस कवर करेगा, यहाँ पे हम वैल्यू अपडेट करा रहे हैं, साथ में मैक्स लेंथ है उसको भी अपडेट करा रहे हैं। अब देखो सेकंड केस अपना क्या है, सिमिलर सेकंड केस है। सेकंड केस में हम सिर्फ क्या करेंगे, जो इंडेक्स है ना उसको एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में पास करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं अगला इंडेक्स पे है ताकि हम कंपेयर करा पाएँ उनको, ठीक है। कैसे देखते हैं, सबसे पहले मैं पैलिंड्रोम को लिखता हूँ और उसको फिर से जो है हम अपडेट करा लेते हैं इस वाले वेरिएबल के साथ में।
अब हम यहाँ पे क्या पास करना है, हमें सबसे पहले स्ट्रिंग पास करनी है, फिर हम आई पास करेंगे और एक हम पास करेंगे I plus one. I plus one क्यों करना है पता है ना अभी, क्योंकि हमें अगला इंडेक्स भी चाहिए ताकि हम कंपेयर करा पाएँ कि कहीं इसके अंदर दो सेंटर्स तो नहीं है, इसलिए हमें ऐसा कर रहा है हमने। और इसके बाद हम एक वाइल कंडीशन लिख लेते हैं। अगर आप चाहो तो इफ़ कंडीशन भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जो ये वाली कंडीशन है ना अपनी, हमें लगभग सिमिलर कोड लिखना है और लगभग कॉपी पेस्ट इस वाले कोड का, तो मैं जल्दी से वो कर लेता हूँ। ओके, तो हमारे अभी दोनों मेथड्स तैयार हैं। ये जो है अपना फर्स्ट केस को कवर करेगा और ये वाला जो है अपना सेकंड वाले केस को कवर करेगा, ठीक है। तो अब चल के हम क्या करते हैं, ओके, अब हम जल्दी से स्टेटमेंट को रिटर्न करा देते हैं, क्योंकि हमें जो अपना पैलिंड्रोम है उसको रिटर्न कराना है, तो जल्दी से हम रिटर्न करा देते हैं। ओके, ठीक है। और अब हमारा एक लास्ट काम बाकी है, जो हम हमने मेथड बनाया है, हमें अब वो मेथड बनाना है, ठीक है। लाइक उस मेथड का लॉजिक कैसे होगा, तो चलिए एक बार मेथड देख लेते हैं। मैं यहाँ पे मेथड लिखता हूँ। मेथड में क्या होगा, हम सबसे पहले स्ट्रिंग ले रहे हैं, उसके बाद हम दो इंट वैल्यूज़ ले रहे हैं, क्योंकि जो कि हमने यहाँ पे पास किए हैं इंट इंट, ठीक है। पहले वाली को हम बोलेंगे लेफ्ट, दूसरे वाले को राइट। अब कंडीशन देखो ज़रा, अगर मेरा लेफ्ट ज़ीरो से ज़्यादा है, मैं चाहता हूँ वो हमेशा ज़ीरो से ज़्यादा होना चाहिए या फिर ज़ीरो होना चाहिए, ये पहली कंडीशन है। राइट वाला क्या है, स्ट्रिंग की टोटल लेंथ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और आखिरी वाला क्या है, जो अपनी लेफ्ट साइड का कैरेक्टर है वो हमेशा राइट वाले के इक्वल होना चाहिए, तभी ये लूप चलेगा। अब फर्स्ट केस में समझो यहाँ पे बोथ आई आई है, तो ये फर्स्ट केस को कवर करेगा। सेकंड वाले में आई और आई प्लस वन है, तो ये आई को लेगा और आई प्लस वन को लेगा, दूसरा केस को कवर करेगा। और साथ में ये हमें रिटर्न क्या कर देगा, उसके बाद हम डायरेक्ट रिटर्न कराएंगे, सब स्ट्रिंग को हम रिटर्न करा लेंगे ऐसे यहाँ पे लेंथ प्लस वन और राइट लेंथ प्लस वन क्यों किया मैंने यहाँ पे, मान लो ये अभी फर्स्ट इंडेक्स पे है, यानी कि जीरोथ इंडेक्स पे है, और अभी हम यहाँ पे क्या करा रहे हैं, लेंथ को रिड्यूस करा रहे हैं लेफ्ट वाले को। अगर लेफ्ट वाला अगर जीरो पे है करंट, उसे माइनस कराएंगे तो वो माइनस वन आ जाएगा ना, तो हमें माइनस का नहीं चाहिए, लाइक वो करंट इंडेक्स नहीं है हमारा, इसलिए हमने यहाँ पे प्लस प्लस वन करा है उस वाली चीज़ को बैलेंस करने के लिए, ठीक है। तो चलिए एक बार इसको रन करके देखते हैं और देखते हैं आउटपुट क्या आता है, क्या कोई एरर है या फिर ये चल रहा है। तो एक्सेप्टेड हो गया अपना। अब एक बार सबमिट करके देख लेते हैं, तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी देखते हैं क्या ये सबमिट हो पाता है। ओके, सबमिट हो चुका है अपना। तो अगली वीडियो में मिलते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।